संविधान ने आम आदमी को इंसान की तरह जीने, उसकी बुनियादी जरूरतों को पूरा करने के लिए एक कल्याणकारी राज्य बनाने का साहस दिया। अब यह आम आदमी पर निर्भर है कि वह स्वतंत्रता के अमृत को सिद्ध करने के अपने कर्तव्य का संकल्प करे।
पूर्व संसदीय अधिकारी और भारतीय संविधान के विद्वान ई जेड खोबरागड़े ने संविधान के फल और स्वतंत्रता के बाद के भारत पर बात की। इस समय खोबरागड़े ने संविधान के विभिन्न पहलुओं पर प्रकाश डाला। नई पीढ़ी को अभी भी संविधान में कोई दिलचस्पी नहीं है। देश किस आधार पर चलता है, नियम आदेश के साथ साथ लोकसभा, राज्यसभा और योजना आयोग संविधान पर आधारित है। उन्होंने कहा, हर किसी को अपने राजनीतिक कर्तव्य को जानना चाहिए। देश और महाराष्ट्र में क्या हो रहा है, यह जानने के लिए स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास को जानना जरूरी है। ब्रिटिश साम्राज्य की रानी की घोषणा अठारह सौ सत्तावन से संविधान लागू है। कई देशों के राज्य संविधान से डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर ने भारतीय संविधान का मसौदा तैयार किया है, जो एकमात्र व्यापक संविधान है। इससे भारतीयों की भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचेगी। उन्होंने कहा कि धार्मिक गतिविधियों में कोई हस्तक्षेप नहीं होगा, बल्कि विकास के विचारों को इसमें शामिल किया जाएगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.